Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So बच्चों, मैंने आपको पिछली क्लास में different different type of thermometer बताए थे कि मरकरी थर्मोमीटर होता है, गैस थर्मोमीटर होता है, एंड मैंने आपको बताई थी थर्मोमेट्रिक प्रॉपर्टी। तो आप इन प्रॉपर्टीज़ को याद रखेंगे कि इस तरीके से इनमें वेरिएशन होता है और ये मेन इनके फॉर्मूले हैं। डिटेल में जब मैं आपको रिफ्रेशर से पढ़ाऊँगा तब मैं इनको डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा कि ये फॉर्मूले से कैसे न्यूमेरिकल बनते हैं। जैसे कि यहाँ मैं बात कर रहा हूँ कि लेंथ ऑफ मरकरी, तो मरकरी कॉलम जो मरकरी थर्मोमीटर होता है वो एक्चुअली लेंथ पर बेस्ड होता है, ठीक है ना। जो हम लोग लेंथ वाला यूज़ करते हैं, मरकरी कॉलम वाला, जो नॉर्मल थर्मोमीटर है जिसमें मरकरी होती है, तो इस कंसेप्ट का यूज़ होता है। ये क्या बताता है, L T is equals to L zero bracket में one plus alpha T, L T is equals to L zero bracket में वन प्लस अल्फा टी। मतलब ये कह रहा है कि अगर आप टेम्परेचर को बढ़ाते जाएंगे तो लेंथ ऑफ लेंथ में भी बढ़ना होता जाएगा, लेंथ भी बढ़ती जाएगी मरकरी की। इसको बोलते हैं temperature coefficient, okay, temperature linear, sorry H alpha को बोलते हैं linear expansion coefficient. What is alpha? Alpha is called linear expansion coefficient है, इसका नाम है coefficient of linear expansion. L zero आप जानते हैं, एल जीरो मैंने बताया था, what is length on zero degree centigrade, length of mercury column at zero degree centigrade. बच्चों याद रखना, इस चैप्टर में जहां भी जीरो लगा है मतलब वो उस क्वांटिटी की वैल्यू है एट जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। अगर कहीं पर पी जीरो लगा है, कहीं पर कुछ भी है, मतलब आप समझ जाओ, जैसे कहीं पर पी जीरो मतलब pressure at zero degree centigrade, समझ गए ना। हाँ, अगर आर जीरो लगा है मतलब resistance at zero degree centigrade. चलिए अगला जो टॉपिक है ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जिसका नाम है thermo electromotive force. Thermo electromotive force ये भी एक फैक्टर होता है जिससे कि टेम्परेचर का वेरिएशन पता किया जा सकता है, ठीक है ना। तो when two junction of thermocouple are kept in different temperature then a thermo EMF is produce between the two junction. देखिए कह रहा जब दो जंक्शन को, दो junction, when two junction of thermocouple, thermocouple का मतलब होता है दो सुटेबल मटेरियल होते हैं, दो सुटेबल मटेरियल होते हैं। जैसे मान लीजिए ऊपर है कॉपर और नीचे है जिंक, नीचे है जिंक। अब ये दो मटेरियल होते हैं। अब मैं यहाँ पे ये नहीं कह रहा हूँ कि यही होंगे, थर्मोकपल बनाने के लिए मटेरियल स्पेसिफाइड होते हैं कि ऊपर ये लगेगा नीचे ये लगेगा, समझ गए ना। तो इनके दोनों कॉर्नर पे एक को गर्म कर दो और एक को ठंडा कर दो। क्या कर दो, एक को गर्म और एक को ठंडा। When two junction of thermocouple are kept at different temperature a thermo EMF is produce between the two junction. तो इनके बीच में अगर आपने एक को गर्म कर दिया है और एक को ठंडा कर दिया है। एक को क्या कर दिया है? ठंडा कर दिया है। तो इनके बीच में एक ईएमएफ यानी कि प्लस माइनस क्रिएट हो जाएगा। क्या क्रिएट हो जाएगा? Plus minus. अब आप यदि यहाँ पर बल्ब लगाते हैं तो ये आपको बल्ब ग्लो करता हुआ दिखाई देगा। यदि आपने यहाँ पे कनेक्शन कर दिया तो आपको क्या करता दिखाई देगा? बल्ब ग्लो करता दिखाई देगा। कमाल की बात आप लोग को लग रही होगी कि अरे वाह सर, अगर यहाँ पे मतलब हमने कोई बैटरी नहीं लगाई है, एक को गर्म करा है और एक को ठंडा करा है, मतलब सर ऐसा हो सकता है क्या कि हम अपने घर में एक जगह आग लगा लें और एक जगह ठंडा फ्रिज का बिल्कुल बर्फ़ रख दें, तो क्या हम इससे बल्ब जला सकते हैं? बिल्कुल आप बल्ब जला सकते हैं। समझ गए ना? ऐसी व्यवस्था को बोलते हैं थर्मल, थर्मल कपल, थर्मोकपल। क्या बोलते हैं इसको? थर्मोकपल। समझ गए ना? और इस इफेक्ट को बोलते हैं सीबेक इफेक्ट। क्या बोलते हैं इसको? Seebeck effect. मैं इसका वीडियो आपको दिखा दूंगा लेटर ऑन, आप लोग देख लीजिएगा कैसे काम करता है। Which changes the temperature difference between the junction, produced between the junction, which changes the temperature difference between the junction. अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है कि then a thermo EMF is produce. यहाँ पर एक थर्मो ईएमएफ प्लस और माइनस क्रिएट हो जाता है between the junction, which changes the temperature difference between the junction, और जो जंक्शन के बीच का टेम्परेचर बदल देता है। अब ये थर्मो ईएमएफ निकाला जाता है इससे, ई मतलब ईएमएफ, ई मतलब ईएमएफ। बेटा ईएमएफ को वोल्ट में नापा जाता है, किसमें नापा जाता है? वोल्ट में। तो बच्चों E is equal to होता है A T plus B T square, A T plus B T square. अब बच्चों याद रखना कि ए और बी कांस्टेंट है, ए और बी क्या है? कांस्टेंट है। और ये जो बी होता है बेटा ये बहुत कम होता है, बहुत क्या होता है? कम। तो कम होने के कारण इसको आप नेग्लेक्ट मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? नेग्लेक्ट मान लेते हैं। समझ गए? तो क्या बन गया? E is equals to A T, E is equals to A T. तो ध्यान से देखिए ई किसके प्रोपोर्शनल निकल रहा है? टी के। किसके प्रोपोर्शनल निकल रहा है? निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है? तो ई के टी के प्रोपोर्शनल होने के कारण हम क्या कह सकते हैं कि टाइम पर डिपेंड कौन करता है? ईएमएफ। तो हम टाइम नहीं, टेम्परेचर पर डिपेंड कौन करता है? ईएमएफ। तो अगर हम ईएमएफ में चेंज आएगा तो टेम्परेचर में भी चेंज आएगा। तो टेम्परेचर के चेंज को हम ईएमएफ के चेंज से एस्टिमेट कर सकते हैं। टेम्परेचर के चेंज को ईएमएफ के चेंज से निकाल सकते हैं। तो क्या फॉर्मूला बनता है देखिए, T is equal to E T upon E hundred multiply by hundred degree Celsius. ये फॉर्मूला है, कहाँ से आया क्यों आया छोड़ दीजिए, इंपॉर्टेंट भी नहीं है, ना के बराबर आने के चांसेस हैं, तो इसको बस देख लिया अपन ने, है ना। ई हंड्रेड की वैल्यू क्या होती है? Is the thermo EMF, where E hundred is the thermo EMF. ये थर्मो ईएमएफ की वैल्यू है, वोल्टेज की वैल्यू है when hot junction is at hundred degree centigrade. और थर्मोकपल थर्मोमीटर जो मेजर करता है वो कितना मेजर करता है? माइनस टू हंड्रेड से लेके सिक्सटीन हंड्रेड। चलिए, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था बच्चों, इस पे ज़्यादा आप लोग प्रेशर मत कीजिएगा। अब आते हैं हम लोग Next topic thermal equilibrium. Thermal equilibrium का मतलब होता है कि जिसमें ऐसा सिस्टम, दो अगर बॉडी हैं जिनके यदि टेम्परेचर सेम हो, ये भी अगर 1440 पे है तो ये भी कितने पे है, 40 केल्विन ये भी है, 40 केल्विन ये भी है, या 40 डिग्री सेल्सियस ये है तो 40 डिग्री सेल्सियस ये है। अगर दोनों इक्वल टेम्परेचर पे हैं तो यहाँ से लेकर के यहाँ के बीच में कोई हीट ट्रांसफर होगा क्या? नहीं होगा। तो इस व्यवस्था को, इसको हम बोलते हैं thermal equilibrium. Where there is no transfer of heat between the two bodies in contact, the bodies are called in thermal equilibrium. This is called thermal equilibrium. बोलो क्लियर है बच्चों? अब बच्चों होता क्या है कि थर्मोडायनेमिक्स के जब लॉ बने, फर्स्ट लॉ पहले बन चुका था। कौन सा लॉ बन चुका था? First law. और फर्स्ट लॉ के बाद में देखा गया कि यार फर्स्ट लॉ के बाद में जब बनने के बाद देखा गया कि हम लोगों ने टेम्परेचर को तो डिफाइन किया ही नहीं और हमको टेम्परेचर तो डिफाइन करना पड़ेगा। तो टेम्परेचर को डिफाइन करने के लिए, टेम्परेचर की एक क्वालिटेटिव डेफिनेशन, उसकी क्वालिटी को बताने के लिए फर्स्ट लॉ के बाद सेकंड तो नहीं दे सकते थे ये लोग, और बेसिक लॉ था तो उसका नाम क्या दे दिया बच्चों? जीरोथ लॉ, क्योंकि ये और बेसिक लॉ था इसलिए इसका नाम दे दिया जीरोथ लॉ। तो जीरोथ लॉ क्या कहता है? जीरोथ लॉ कहता है कि अगर ए और बी दोस्त हैं और बी और सी भी क्या हैं? दोस्त हैं, ए बी दोस्त हैं और बी और सी भी क्या हैं? दोस्त हैं, तो ए और सी भी आपस में क्या होंगे? दोस्त ही होंगे। अब दोस्त तो जरूरी नहीं, भाई समझ लो भाई, यहाँ पे ए और बी क्या है? भाई है, और बी और सी भी क्या है? भाई हैं, तो ए और सी भी क्या होंगे? भाई होंगे। ये फीलिंग थी समझाने की। अब क्या कह रहा था ये लॉ, देखो ये कह रहा था कि अगर दो सिस्टम है ए और बी, दो बॉडीज हैं ए और बी, अगर ए और बी थर्मल इक्विलिब्रियम में है, किसमें है? थर्मल, और बी और सी भी थर्मल इक्विलिब्रियम में है। समझ में आ गया? ए और बी भी थर्मल इक्विलिब्रियम में, बी और सी भी थर्मल इक्विलिब्रियम में है, तो यकीनन यकीनन 100% ए और सी भी थर्मल इक्विलिब्रियम में होंगे। समझ में आया? अगर आप इन दोनों को अटैच कर देते हो ए और सी को, तो किसी प्रकार की एनर्जी का ना लेन और ना then नहीं होगा। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? So this is called zeroth law of thermodynamics. Om clear नहीं है क्या? Okay. So if bodies, two bodies A and B separately are in thermal equilibrium with a thirdly third body C, with a third body C, then bodies A and B will also equilibrium with each other. यहाँ पर मैंने C को यूज कर लिया, इन लोगों ने B को यूज कर लिया। इनका क्या कहना है कि अगर A का इक्विलिब्रियम C के साथ मेंटेन है और B का इक्विलिब्रियम भी किसके साथ मेंटेन है? C के साथ, तो A और B भी आपस में थर्मल इक्विलिब्रियम में होंगे। बोलो आ गया समझ में? नेक्स्ट रट्टा वाला पॉइंट है triple point of water. Triple point of water बच्चों, ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर क्या हुआ करता है? ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर हुआ करता है बेटा zero degree Celsius, zero degree Celsius. ये एक सेल, ये एक फेज है बेटा जीरो डिग्री सेल्सियस।
Triple point of water है ना? तो zero degree Celsius triple point of water. यदि इसको केल्विन में कहोगे तो कितना कहोगे? 273 केल्विन, 273 kelvin.
Three Kelvin.
ये जो फेज है बेटा, इसमें सॉलिड, लिक्विड और गैस तीनों एक साथ एग्जिस्ट करते हैं। सॉलिड, लिक्विड और गैस, सॉलिड, लिक्विड और गैस। ये तो पता होगा आपको कि जीरो डिग्री सेल्सियस पर क्या बन जाता है? आइस, तो सॉलिड होता है। बोलो हाँ। जीरो डिग्री सेल्सियस पर क्या रहता है? लिक्विड, क्योंकि जीरो डिग्री सेल्सियस क्या है? मेल्टिंग पॉइंट है। क्या है?
Melting
मतलब स्टार्ट होना, मेल्ट होना शुरू हो जाता है, तो लिक्विड भी आ गया। और आपने देखा होगा जो गैस होती है ना, गैस से भाप निकलती है, देखा होगा गैस को रखे रखे, देखा ना, मतलब वहाँ वेपर भी प्रेजेंट रहती रहती कि नहीं रहती है? तो तीनों फेज को एग्जिस्ट करती हैं, इक्विलिब्रियम है ना, coexist in equilibrium, equilibrium exist करती हैं, समझ गए ना? तो इसको बोलते हैं, इस टेम्परेचर को बोलेंगे ट्रिपल पॉइंट। क्या बोलेंगे?
triple point.
Triple point. The values of pressure and temperature, the values of pressure and temperature, pressure और टेम्परेचर की वो वैल्यू, प्रेशर और टेम्परेचर की वो वैल्यू।
Temperature.
देखिए मैंने यहाँ पर हालाँकि टेम्परेचर बताया है, बट याद रखिएगा इसमें प्रेशर भी काम का है। तो यहाँ पे प्रेशर कितना रहेगा देखिए, 0.46 सेंटीमीटर, 0.46 सेंटीमीटर, ओके क्लियर होगा ना? 0.46 सेंटीमीटर प्रेयर मरकरी का प्रेशर रहेगा, तो उसमें ये एग्जिस्टेंस होगा। The values of pressure and temperature at which water coexist in equilibrium in all three states of matter, that is ice, water and vapour, it is called triple point of water. Pressure और टेम्परेचर की वो कंडीशन जिसमें पानी तीनों केस में एग्जिस्ट करे बच्चों, उसको हम बोलते हैं क्या? Triple point. Triple point of water is 273 kelvin. Temperature रहेगा बेटा कितना? टेम्परेचर 273 केल्विन पे टेम्परेचर रहेगा और 0.46 सेंटीमीटर, समझ गए ना, ऑफ मरकरी प्रेशर रहेगा। ठीक है, क्लियर हो गया, कोई दिक्कत? तो इन प्रेशर और टेम्परेचर की इस सिचुएशन को हम लोग बोलते हैं ट्रिपल पॉइंट। बोलो क्लियर है? चलिए अब थोड़ी सी काम की चीज़ें आना शुरू हो रही हैं। अगला टॉपिक है स्पेसिफिक हीट। स्पेसिफिक हीट मैंने आपको थर्मोडायनेमिक्स की केमिस्ट्री की पढ़ाई थी, तो मैंने बताया था वहाँ पे बेटा गैस चल रहा था, अब यहाँ पे मास शुरू होगा, याद आ गया? वहाँ पर जब आप स्पेसिफिक हीट की बात करते थे तो मोलर स्पेसिफिक हीट को आप कैपिटल सी से दिखाते थे, याद है? और ग्राम स्पेसिफिक हीट को स्मॉल सी से, है ना? तो चलिए देखिए स्पेसिफिक हीट क्या होती है बेटा। यहाँ पे भी स्मॉल सी से दिखाएँगे या एस से दिखाएँगे? किससे दिखाएँगे, सी से या एस से? चलिए देखिए मोलर स्पेसिफिक हीट, यहाँ पे स्पेसिफिक हीट हम फिलहाल जो पढ़ने वाले हैं उसका नाम है ग्राम स्पेसिफिक हीट। क्या इसका क्या है?
Gram specific.
इसका मतलब अगर किसी सबस्टांस का एक ग्राम, कितना? एक ग्राम, मतलब मास इक्वल टू कितने ग्राम बेटा? वन ग्राम, और टेम्परेचर का जो चेंज है वो कितना है? वन डिग्री सेल्सियस। किसी सबस्टांस का एक ग्राम, ये सबस्टांस का एक ग्राम है और इसका टेम्परेचर मान लीजिए है 75 डिग्री सेल्सियस है, ये इसकी क्वांटिटी है वन ग्राम।
चेंज होकर के ये वन ग्राम ही अमाउंट है और चेंज होकर के इसका टेम्परेचर हो चुका है 76 डिग्री सेल्सियस। मास कितना रहेगा अभी भी? वन ग्राम। किसी सबस्टांस का वन ग्राम अपने टेम्परेचर को वन डिग्री सेल्सियस से चेंज करने के लिए दोनों चीज़ें हो सकती हैं, या तो बढ़ाए या तो घटाए। बढ़ाने के लिए हीट लेगा, बढ़ाने के लिए हीट लेगा मतलब चेंज इन हीट क्या आएगा बेटा? पॉजिटिव। और घटाने के लिए हीट देगा, यदि पीछे जाता तो चेंज इन हीट क्या था? नेगेटिव। तो चेंज करने के लिए जितने अमाउंट ऑफ हीट को लेता है, ट्रैप करेगा, उस हीट को बोलते हैं उस सबस्टांस की स्पेसिफिक हीट, उस सबस्टांस की स्पेसिफिक हीट। अब बेटा हो सकता है कि कोई सबस्टांस गर्म होने के लिए एक डिग्री सेल्सियस के लिए कितनी हीट ले रहा है? दस कैलोरी। कितनी हीट ले रहा है? दस कैलोरी। और कोई सबस्टांस ले रहा है कितनी? दस हजार कैलोरी। कितनी कैलोरी? तो ये देख लो भाई, टेम्परेचर चेंज एक ही डिग्री का है, मगर ये बहुत कम हीट में गर्म हो गया और ये बहुत हीट में गर्म हो गया। तो मैंने इसका एग्जाम्पल दिया थी कि आपके क्लास के दो टाइप के बच्चे होते हैं, एक को आप भड़का रहे हो, थोड़ी सी बात कही नहीं, फूल के कुप्पा हो गया गुस्से के मारे, और एक को आप भड़काए डाल रहे हो मगर इतना सुपर कूल है कि उस पर कोई फर्क पड़ ही नहीं रहा है। बोलो हाँ है ना। तो इसकी स्पेसिफिक हीट क्या है? बहुत हाई है। क्या है इसकी स्पेसिफिक हीट? हाई। बहुत देर में गर्म होगा, बहुत सारी हीट खा के गर्म होगा। और इसकी स्पेसिफिक हीट क्या है? लो। समझ में आ गया? यस। तो देखिए, the amount of heat required to raise the temperature of unit mass of the substance by 1 degree Celsius is called specific heat. It is denoted by C और S, C और S। समझ गए ना? क्लियर हो गया? तो C और S। तो आप देखिए मेरी बात सुनिएगा, यहाँ पे मैं कहूँगा कि एक ग्राम के लिए, एक ग्राम के लिए जो बेटा हीट लगती है वो कितनी होती है? S या C, हाँ है ना। एक ग्राम के लिए हीट लगती कितनी होती है? S या C। एक ग्राम के लिए जो टेम्परेचर इन्वॉल्व होता है वो कितना होता है? वन डिग्री सेल्सियस। बोलो हाँ। मतलब वन ग्राम और वन डिग्री सेल्सियस के लिए जो हीट इन्वॉल्व होती है वो कितनी होती है? एस या सी भी कह लो। तो अगर मैं बोलूँगा delta theta degree Celsius change के लिए जो हीट इन्वॉल्व होगी वो क्या होगी? एस इंटू डेल्टा थीटा। अरे भैया एक के लिए इतना तो डेल्टा थीटा के लिए इतना, बोलो हाँ है ना। अब एक ग्राम के लिए एस है तो एम ग्राम के लिए कितना होगा? एम एस डेल्टा थीटा, हाँ है ना, एम एस डेल्टा थीटा। ये क्या है? हीट की requirement. Delta Q is equal to M S delta theta, amount of heat required by M gram to change in temperature by delta theta. समझ में आ गया? तो what is change in heat? Delta Q is equal to mass M gram, S मतलब उस सबस्टांस की स्पेसिफिक हीट, और डेल्टा थीटा मतलब चेंज इन टेम्परेचर। आई बस समझ में ना? स्पेसिफिक हीट का आप यूनिट बना लो, S equal to delta Q upon M into कितना? Delta theta.
बोलो आ गया। अगर सी जी इस यूनिट में इसकी यूनिट बनाएँगे तो देखिए कितना आएगा, डेल्टा क्यू किसमें आएगा, कैलोरी किसमें आएगा, calorie per gram per degree Celsius. समझ में आ गया ना? तो इसकी यूनिट क्या होगी, calorie per gram per degree Celsius. Clear हो गया? एसआई यूनिट की बात करूँगा मैं तो एसआई यूनिट में देखिए इसको किसमें नापेंगे अपन में, इसको नापेंगे अपन में जी जूल। किसमें नापेंगे, जूल। मास किसमें आता है, किलोग्राम, और थीटा किसमें आता है, केल्विन। तो एसआई यूनिट में इसकी यूनिट हो जाएगी joule per kilogram per kelvin, joule per kilogram per kelvin. समझ गए ना? ओके, चेंज इन टेम्परेचर को सेल्सियस में लिया गया है। ओके ठीक है, तो सेल्सियस याद रखेगा। जूल पर किलोग्राम पर सेल्सियस, उसकी डायमेंशन तो आप बना ही लेंगे। चलिए अब देखिए बच्चों, मैंने आपको बताया था कि पानी की जो स्पेसिफिक हीट है वो है वन कैलोरी पर ग्राम। कितनी है पानी की स्पेसिफिक हीट? सी वाटर या एस वाटर कह लो, इक्वल टू, मैंने बताया था, याद करो, वन कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस। हाँ है ना? वन कैलोरी में कितने होते हैं बेटा? 4.2 जूल, याद आ गया? वन कैलोरी में 4.2 जूल पर किलोग्राम पर डिग्री सेल्सियस। बोलो हाँ है ना? अब मैं क्या करता हूँ, 100 का 1000 का ऊपर मल्टीप्लाई और 1000 का नीचे, तो 1000 मल्टीप्लाई बाई 4.2 जूल और नीचे 1000 ग्राम पर डिग्री सेल्सियस। बोलो जी हाँ है ना? हाँ बोलो। तो ये कितना हो गया बेटा, बयालीस सौ। कितना हो गया? 4.2 का डेसिमल तोड़ोगे नीचे 10 आएगा और इधर कितना है 1000, जीरो जीरो कैंसिल, तो कितना हो गया बच्चों बयालीस सौ, फोर्टी टू हंड्रेड। हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
तो ये हो गया बेटा अपने पास 4200 जूल। 1000 ग्राम को क्या बोलते हैं बोलो? 1 किलोग्राम बोलते हैं, तो किलोग्राम पर डिग्री सेल्सियस। तो बच्चों वाटर की स्पेसिफिक हीट कितनी होती है? 4200 जूल पर किलोग्राम पर डिग्री सेल्सियस, या इसी को बोलते हैं 1 कैलोरी पर ग्राम पर सेल्सियस। समझ गए? Degree Celsius, which is high compared with most of most of the substance, जो कि बहुत ज़्यादा है। मतलब पानी, एक किलोग्राम पानी जो होता है, एक किलोग्राम पानी यदि आपके पास रखा है, वन के जी पानी कह लो या पानी का पाउच कह लो एक लीटर का, कितने लीटर का? तो मैंने बताया था कि एक लीटर पानी का वजन भी कितना होता है, वन किलोग्राम। अगर आप इसको टेम्परेचर बढ़ा करके वन डिग्री सेल्सियस से आप इसका टेम्परेचर राइज करना चाहते हैं, समझ गए, एक डिग्री सेल्सियस इसका टेम्परेचर बढ़ाना चाहते हैं, जैसे 22 डिग्री है तो इसको कितना करना चाहते हो, 23 डिग्री करना चाहते हो, तो मालूम आपको कितनी हीट देनी पड़ेगी, बयालीस सौ जूल। कितने जूल बोलो, आ गया समझ में ना? जो कि बहुत ज़्यादा है, जो कि बहुत ज़्यादा है, समझ गए। चलिए, दो प्रकार की स्पेसिफिक हीट होती है बच्चों, मैंने बताया था। Specific heat capacity two gas, gases have two type of specific heat. अब बेटा देखो, मैंने बताया सबस्टांस जब सॉलिड है तो बेटा एस यूज करो, सॉलिड के लिए स्पेसिफिक हीट क्या यूज करो, एस। क्या यूज करो, एस। जैसे मैंने लिखा सी वाटर, एस वाटर, अगर सॉलिड है या लिक्विड है तो एस यूज करो। तो फॉर्मूला क्या बनेगा बच्चों, बोलो delta Q equal to M for mass Okay, S delta theta, M S delta theta. अगर गैस है तो सी यूज करो, गैस है तो क्या यूज करो, delta Q is equals to M small C delta theta. बोलो ठीक है ना, एम सी डेल्टा थीटा। अब सी दो प्रकार की होती हैं गैसेस के केस में, किसके केस में, Gases के केस में दो प्रकार की होती हैं, एक एट कांस्टेंट प्रेशर और एक एट कांस्टेंट Volume.
Gases. Volume.
समझ में आ गया ना, है ना। Specific heat capacity of a gas at constant pressure और एक कांस्टेंट Volume, समझ गए ना।
Volume.
स्मॉल सी रहने दो क्योंकि मोलर के लिए कैपिटल यूज करते थे, याद है कुछ, मोलर के लिए क्या यूज करते थे, Capital, है ना।
Space.
तो यहाँ पे क्या हो जाएगा यदि आप बोलोगे तो delta Q is equal to, अगर कांस्टेंट प्रेशर की बात करोगे तो M C P delta theta constant pressure पे, और अगर कांस्टेंट वैल्यू की बात करो, वॉल्यूम की बात करोगे तो delta Q is equal to M C V delta theta. आ गया समझ में? तो दो प्रकार की हैं, कांस्टेंट वॉल्यूम पे और कांस्टेंट प्रेशर पे, ठीक है ना, कोई दिक्कत? <clears throat> ओके, अभी बताया था मैंने आपको, specific heat constant pressure at constant pressure is greater than the specific heat at constant volume, यानी कि सीपी जो होता है वो क्या होता है, सीवी से ज़्यादा होता है।
ज़्यादा।
याद है आपको, specific heat constant pressure CP और सीवी से क्या होता है, ज़्यादा होता है। अब ये कैपिटल है मतलब कि ये मोलर के लिए है, वन मोल के लिए है, है ना। जब आप कैपिटल की बात करोगे, है ना, मोलर स्पेसिफिक हीट, क्या बात करोगे, Molar specific heat, gas के मोल के लिए बात करोगे तो कैपिटल सी, सी में बात करोगे, ठीक है ना।
Molars.
और ग्राम स्पेसिफिक हीट की बात करोगे तो स्मॉल सी में बात करोगे। तो ये सब कैपिटल चल रहा मतलब किसका, वन मोल का है, किसका है, One mole का।
One.
तो रिलेशन मैंने क्या पढ़ाया था मोलर स्पेसिफिक हीट के लिए कि C V, sorry C P minus C V equal to क्या, आर। इसी को बोलते हैं हम लोग मेयर्स फॉर्मूला। क्या बोलते हैं इसको, मेयर्स फॉर्मूला।
में।
और सी पी और सी वी का जो रेशियो होता है, चाहे capital C P C V हो चाहे स्मॉल सी पी सी वी हो, मतलब कहने का मतलब चाहे, अ, gram molar, molar specific heat हो या ग्राम स्पेसिफिक हीट, दोनों का रेशियो क्या आता है, गामा। क्या आता है, गामा।
गामा।
समझ में आ गया। और गामा किस पे डिपेंड करता है, मैंने बताया था the value of gamma depend on atomicity of gas.
gas.
याद आ गया, गामा का फॉर्मूला लिखाया था one minus two by F, ऐसा कुछ था ना, इंटू are, याद होगा आप लोग का, ऐसा कुछ पढ़ाया था डिग्री ऑफ फ्रीडम से, है ना, one minus two by F into R. चलिए अगला ये हो गया, gamma is a value depend on the atomicity of the gas. Amount of heat energy required to change the temperature substance, ये बता दिया भैया मैंने। अगर किसी सबस्टांस की एनर्जी चेंज करना चाहते हो तो amount of heat delta Q is equal to बोलो एम एस डेल्टा थीटा, बोलो हाँ। अगर गैस की बात करोगे, गैस की बात करोगे delta Q is equal to बोलिए क्या होगा, एम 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 सी, है ना, स्मॉल सी, क्योंकि अगर आप मास की बात कर रहे हो तो स्मॉल सी क्लियर है? M small C delta T या डेल्टा थीटा व्हाट जो भी लेना। बोलो हाँ है ना? क्लियर हो गया ना? अगर आप मोल की बात कर रहे हो तो delta Q is equal to mole, number of mole क्या होते हैं? एन। क्या होते हैं? एन। अब अब आएगा कैपिटल सी। अब क्या आएगा? कैपिटल सी, क्योंकि heat required to heat one N mole, N C delta theta. समझ में आ गया? तो तीन चीजें हैं, एक सबस्टांस के लिए, सॉलिड लिक्विड के लिए गैस का मास दिया गया तो M C delta theta small में, और अगर मोल दिए गए हैं तो N C delta theta. C क्या है? कैपिटल मोलर स्पेसिफिक हीट क्या है? समझ में आ गया ना? Here M is the mass of substance, small c specific heat of the substance, and delta T is the change of temperature. बोलो क्लियर हो गया? नेक्स्ट टॉपिक है थर्मल कैपेसिटी। थर्मल कैपेसिटी <clears throat> देखिए भाई, अगर मैं बोलूं कि एक ग्राम सबस्टांस को अपना टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ाने के लिए कितनी हीट की जरूरत पड़ती है? सी की। पड़ती कि नहीं पड़ती? एक ग्राम सबस्टांस को अपना टेम्परेचर वन डिग्री सेल्सियस से बढ़ाने की कितनी जरूरत पड़ती है? सी की या एस की, हाँ या ना? तो एम ग्राम को कितनी हीट की जरूरत पड़ेगी एक वन डिग्री सेल्सियस से बढ़ाने के लिए? एम इंटू सी या कहोगे एम इंटू एस। तो इसी को बोलते हैं थर्मल कैपेसिटी। थर्मल कैपेसिटी मतलब Q equal to M C कह लो या एम एस कह लो, समझ गए ना? तो what is thermal heat capacity, इसी को थर्मल कैपेसिटी बोलते हैं, इसी को हीट कैपेसिटी बोलते हैं। Heat capacity of an any body is equal to amount of heat energy required to increase its temperature through 1 degree Celsius. तो heat capacity equal to M into C, M into C. आ गया समझ में ना? Heat capacity equal to M into C. Clear हो गया भाई? तो यूनिट इसकी बना दूंगा एम इंटू सी की, है ना? एम होता है क्या? किलोग्राम। एम क्या होता है? किलोग्राम। इसकी यूनिट क्या होती है भाई साहब? इसकी जूल पर किलोग्राम पर डिग्री सेल्सियस, है ना? पर केल्विन होती है सेल्सियस, अब ला दी केल्विन, पर केल्विन एसआई में, किलोग्राम से किलोग्राम कैंसिल, आंसर कितना आ गया? जूल पर केल्विन, जूल पर केल्विन। यहाँ पे सही है, वहाँ पे भी केल्विन है स्टार्ट में, यहाँ जो उसने सेल्सियस कर दिया था यहाँ पे क्या जाएगा? केल्विन। बोलो क्लियर है? एसआई की बात करोगे तो ठीक है ना, कोई दिक्कत? ठीक है बच्चों, आगे समझ में ना। अब अगला क्वेश्चन है बच्चों, water equivalent. Water
Equivalent.
equivalent, it is the quantity of water those thermal capacity is same as capacity heat capacity of the body.
हाँ भाई, it is quantity of water whose thermal capacity is same as the heat capacity of the body. अब समझो भाई साहब, ये एक ब्लॉक है, बोलो हाँ, इसका टेम्परेचर तुमने वन डिग्री सेल्सियस से बढ़ाया है, बोलो हाँ, इसकी स्पेसिफिक हीट कितनी है? एस है, कितनी है? एस। और इसको, इसका टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ाने पर जो उसको तुमने हीट दी है डेल्टा क्यू, वो कितनी आ गई? एम एस। कितनी आ गई?
M S.
अब जितनी हीट इसके पास में है, जितनी हीट इसके पास में है, इतनी ही हीट आपको एक पानी को देना है।
पास में
किसको देना है?
पानी को
पानी को। मान लो इसके पास हीट है चालीस, कितनी हीट है इसके पास?
चालीस
चालीस, समझ गए ना, इसकी हीट चालीस है। अब आपने पानी लिया यहाँ पे और हीट निकालने की कोशिश करी, delta Q equal to, delta Q equal to, आपने इसकी हीट निकालने की कोशिश करी, डेल्टा क्यू इक्वल टू, पानी का अमाउंट मान लिया यहाँ पे इसने एम मान लिया था आपने, यहाँ पर पानी का अमाउंट मान लो डब्लू, क्या मान लो? डब्लू, बोलो हाँ, एम इंटू पानी की स्पेसिफिक हीट क्या होती है? वन, और इस change in temperature thermal capacity का कितना होता है? वन ही होता है, बोलो हाँ है ना। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया। अब जितनी हीट इसको दिए हो उतनी ही हीट इसको देना है, बोलो हाँ है ना। तो यहाँ वाली हीट कितनी है? डेल्टा क्यू, और यहाँ वाली हीट भी कितनी है? डेल्टा क्यू। तो यहाँ डब्लू आ गया, तो डब्लू is equal to कितना? M into S, M into S. समझ में आया? मतलब जिसको आप, जिसकी थर्मल कैपेसिटी है, थर्मल कैपेसिटी है, थर्मल कैपेसिटी के इक्विवेलेंट वाटर को जो मास आएगा वाटर का वो कहलाएगा वाटर इक्विवेलेंट। क्या आएगा? वाटर इक्विवेलेंट। वाटर क्या आएगा? Equivalent. It is the quantity of water whose thermal capacity is same as the heat capacity of the body. पानी की वो मात्रा जिसकी थर्मल कैपेसिटी, पानी की वो मात्रा हुज थर्मल कैपेसिटी जिसके थर्मल कैपेसिटी गिवन बॉडी की थर्मल कैपेसिटी के बराबर है या गिवन बॉडी की हीट कैपेसिटी के बराबर है। आई बात समझ में कि नहीं आया? आई बात समझ में कि नहीं आया? मालूम ये क्यों करते हैं? क्योंकि जितना भी हम कंपैरिजन करते हैं हम सब पानी के, पानी को लेके करते हैं। हम क्या किसको लेके करते हैं? पानी को लेके। इसका मतलब ऐसा समझो, मैंने तुमको खाना खिलाया बहुत सारा, और खाना खाने के बाद तुम्हारे अंदर हीट आ गई। क्या आ गई? हीट आ गई। खाना खिलाने से तुम्हारा टेम्परेचर मैंने 40 डिग्री सेल्सियस से बढ़ा करके मैंने 41 डिग्री सेल्सियस कर दिया। कर दिया? बोलो हाँ है ना। तो और तुम्हारी स्पेसिफिक हीट कितनी है? एस। कितनी है? तुम्हारा मास कितना है? एम। तो टोटल हीट जो मैंने तुमको दी क्यू एक ग्राम के लिए कितना हो गया? एम इंटू एस। हुई कि नहीं हुई? अब मैं कह रहा हूं कि यही हीट मैं पानी को देना चाहता हूं, सेम अमाउंट ऑफ हीट किसको देना चाहता हूँ मैं?
पानी को।
पानी को। बोलो हाँ है ना। तो पानी के लिए भी हीट देना पड़ेगा। तो पानी का मैंने मास का मान लिया डब्लू, बोलो हाँ, पानी का मास कितना मान लिया मैंने? डब्लू। तो मैंने हीट देना शुरू करी, तो Q is equal to W, बोलो हाँ, और वन डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर चेंज करना है तो W into S water का, वाटर का कितना होता है?
Yes sir.
वन, और डेल्टा थीटा भी कितना है बोलो? वन, हाँ है ना। तो यहाँ पे कितनी हीट दी मैंने? डब्लू इंटू वन, यानी डब्लू हो गया, बोलो हाँ है ना। तो सेम हीट दिया हूँ कि नहीं दिया हूँ? तो ये वाली हीट और ये वाली हीट बराबर होगी कि नहीं होगी? मतलब M S equal to W, यानी डब्लू इक्वल टू कितना? एम एस। मतलब यहाँ की जो हीट है वो उसके वाटर के किसके इक्वल है? वेट के इक्वल है। किसके इक्वल है? मास के इक्वल, सॉरी मास के इक्वल। क्यों एक पंगा क्यों हुआ? क्योंकि इसकी वैल्यू वन हो गई, स्पेसिफिक हीट की वैल्यू कितनी हो गई? वन हो गई। आई बात समझ में ना? तो W is equal to M S equal to heat capacity of the body, समझ गए ना? It is the quantity of the water thermal whose thermal capacity is same as the heat capacity of the body, it is denoted by W। इसको W से डिनोट करते हैं, ठीक है।
Yes sir.
अब बच्चों अगला टॉपिक है लेटेंट हीट। बहुत मस्त टॉपिक है लेटेंट हीट, ठीक है ना। लेटेंट हीट देखिए क्या हो रहा है, लेटेंट हीट क्या होती है। देखिए बच्चों अगला टॉपिक है लेटेंट हीट। लेटेंट हीट को समझने के लिए पहले मैं आपको एक प्रोसेस समझा रहा हूँ, एक फिनोमिनन समझा रहा हूँ, फिर आपको लेटेंट हीट बड़े आराम से समझ में आएगी। पानी को जब आप गर्म करते हो उसके लिए इस ग्राफ को देखो, यहाँ पे हीट है और यहाँ मैं लिख रहा हूँ टेम्परेचर। ये टेम्परेचर वर्सेस हीट का ग्राफ है, इससे आपको अनुमान मिल जाएगा कि पानी किस तरीके से गर्म होता है। मान लो बच्चों ये जीरो डिग्री सेल्सियस है, कितने degree Celsius?
Zero degree Celsius.
Zero degree Celsius पर है बेटा, ये जीरो डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर यहाँ पे है, okay, zero degree Celsius temperature यहाँ पे, और जीरो डिग्री सेल्सियस की ये आइस है। क्या है बेटा ये?
Ice.
Ice. अब आपने हीट बढ़ाना शुरू किया, हीट बढ़ाना शुरू किया, देखिए हीट बढ़ती जा रही है, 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 ये हीट आपकी बढ़ गई है, ठीक है भैया, ये हीट आपकी बढ़ती जा रही है।
शुरू। जा।
यहाँ पर आपने हीट दी है कि नहीं दी है? देखो रेड बढ़ गया ना, आपने हीट दी है। अब जैसे ही जीरो डिग्री सेल्सियस हीट आपने हाइट देते गए, देखो टेम्परेचर नहीं बढ़ रहा है, टेम्परेचर नहीं बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है क्या?
नहीं
टेम्परेचर नहीं बढ़ रहा है, बट हीट बढ़ गई है, हीट दी आपने मगर टेम्परेचर नहीं बढ़ा है। अब जीरो डिग्री सेल्सियस की आइस से आप पहुँच चुके हैं जीरो डिग्री सेल्सियस का वाटर। क्या पहुँच चुके हैं जीरो डिग्री सेल्सियस का वाटर?
वाटर।
तो हीट आपने दी कि नहीं दी? दी।
Yes sir.
कितनी दी? इतनी हीट दी जितना ये रेड रीजन है। तो ये जो हीट कहलाती है बेटा, इसको बोलते हैं latent heat of fusion. Latent heat of fusion.
Fusion.
देखिए गजब की हीट है ये, दिखती नहीं है। क्यों नहीं दिखती? क्योंकि इसमें टेम्परेचर में चेंज नहीं आया है, टेम्परेचर में चेंज नहीं आया है। तो अब आप जानना चाहोगे कि सर टेम्परेचर में चेंज क्यों नहीं दियो, हमने तो हीट दी है, और आप कहते हो कि जब भी हीट बढ़ाओ तो मॉलिकुलर अरेंजमेंट डिस्टर्ब होने लगते हैं, मॉलिक्यूल दौड़ने लगते हैं। तो होता क्या है बेटा, जब भी आपकी स्टेट चेंज होगी, जब भी स्टेट चेंज होगी तो टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, जब स्टेट चेंज होती है तो टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। तो सर वो हीट गई कहाँ? बेटा जब सॉलिड के मॉलिक्यूल थे तो सॉलिड में वाटर के मॉलिक्यूल पास पास में थे कि ना थे? बोलो,
Yes sir.
Solid में वाटर के मॉलिक्यूल कहाँ थे? पास पास में, समझ गए ना? और वो मॉलिक्यूल पास पास में थे। ये जो हीट आपने यहाँ पे दी है तो ये छुपा छुपी ये हीट जो है इनको दूर करने में यूज हो गई।
Yes sir.
क्या यूज हो गई? दूर करने में, इसलिए इनका इनको मूव नहीं कर पाई, मगर इनको दूर करने में यूज हो गई। और गैस सॉरी और आइस से यानी कि सॉलिड से काय में कन्वर्ट कर डाला? लिक्विड में। किसमें कन्वर्ट कर डाला?
Liquid.
Liquid में। देखो पहले ये सॉलिड था, पास पास में थे, अब क्या हो गए? लिक्विड में। आप इसलिए इसको बोलते हैं लेटेंट, लेटेंट यानी छुपा हुआ, latent heat of fusion, latent heat of fusion, क्योंकि बर्फ गल गया, गल के पानी बन गया। बोलो हाँ। अब इसके बाद कहा नहीं हम तो और बढ़ाएँगे, तो अब टेम्परेचर बढ़ना शुरू होगा, क्योंकि अब मॉलिक्यूल दूर जाना शुरू हो जाएँगे। तो ये देखिए टेम्परेचर बढ़ना शुरू हुआ। बैठो जी, उधर से बाहर से ले आओ, है ना। देखिए टेम्परेचर बढ़ना शुरू होगा, ये देखिए टेम्परेचर बढ़ना शुरू, देखो टेम्परेचर का स्केल बढ़ने लग गया ना, है ना, ये टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो गया।
Yes sir.
यस, ये देखिए टेम्परेचर यहाँ तक आ चुका है बढ़ करके, ठीक है ना। ये टेम्परेचर कितना बढ़ गया बोलो? 100 डिग्री सेल्सियस। अब ये 0 डिग्री सेल्सियस के पानी से ये 100 डिग्री सेल्सियस का वाटर बन चुका है। यहाँ पर 100 डिग्री सेल्सियस का वाटर, कितने का वाटर? 100 डिग्री सेल्सियस का पानी। पहले यहाँ 0 डिग्री सेल्सियस का पानी था, बढ़ते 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 ये 100 डिग्री सेल्सियस का वाटर आ चुका है। आ गया समझे ना। अब देखो भैया, अब स्टेट चेंज नहीं हुई है, बोलो हाँ स्टेट चेंज, समझ गए, मतलब स्टेट चेंज नहीं हुई है, स्टेट चेंज नहीं हुई है मतलब टेम्परेचर चेंज हो रहा है, टेम्परेचर चेंज हो रहा है।
नहीं
और जब भी टेम्परेचर का चेंज होगा तो फॉर्मूला कौन सा वाला लगाओगे, मतलब अब यहाँ से गर्म कर दिए हो तो टेम्परेचर चेंज हो रहा, मतलब मॉलिक्यूल की यहाँ पे एनर्जी बढ़ रही है, इनका वाइब्रेशन बढ़ रहा होगा, ये यहाँ से यहाँ भग रहे होंगे, ये यहाँ से यहाँ भग रहा होगा। हाँ, कौन सा फॉर्मूला यूज होगा? Delta Q equal to M S delta theta, delta theta, समझ में आ गया, एम एस डेल्टा थीटा। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? एम एस डेल्टा थीटा यहाँ पे लगाओगे तो देखो 100 डिग्री पे पहुँच गया। तो पानी जो था ज़ीरो डिग्री सेल्सियस का एकदम ठंडा चिल्ड वाटर, अब 100 डिग्री सेल्सियस के खौलते हुए पानी में बदल चुका है। समझ गए? खौल रहा है। अब देखो भैया, अब वेपोराइजेशन शुरू होने वाला है। क्या शुरू होने वाला है? वेपोराइजेशन। समझ गए ना? पानी भाप बन के स्टीम में बदलने वाला है। तो मैं इसको रेड कर दूँ पूरा, जिससे आपको ये समझ में आ जाए मजेदार ग्राफ। तो आप यहाँ पर आकर के बैठे हुए, ठीक ना। अब होगी स्टेट चेंज। अब क्या होगी? State change. अब देखिए फिर से पानी लिक्विड में जितना बनना था बन चुका था, अब फिर से स्टेट चेंज होगी। तो ये, ये देखिए इतना बड़ा गैप लेके, ये क्या है, 100 डिग्री सेल्सियस का वाटर है और यहाँ क्या बनेगा, 100 डिग्री सेल्सियस की स्टीम बनेगी। क्या बनेगी? स्टीम बनेगी। भाप बन गया, मतलब कितनी हीट गई है, महसूस करो इस बात को। ये देखो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की हीट यूटिलाइज हुई है कि नहीं हुई है, बोलो, क्योंकि हीट का स्केल ये है ना, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की हीट यूटिलाइज हुई है, बोलिए हाँ है ना। मतलब हीट बनने के लिए एक ग्राम पानी को, एक ग्राम पानी को भाप बनने के लिए इतना सारा हीट यूज हुआ है। इसको बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन। क्या बोलते हैं? लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन। समझ गए? अब मैं आपको बता देता हूं, वैसे नाम शब्दों में शायद मुझे थोड़ा सा याद है कि पानी के एक ग्राम को, ये देखो, बर्फ से पानी बनने के लिए कितनी कैलोरी चलती है? 80 कैलोरी। कितनी कैलोरी? 80 कैलोरी, 80 कैलोरी। बोलो हाँ है ना। और पानी के एक ग्राम को खौलते पानी से सॉरी, खौलते हुए पानी से भाप बनने के लिए कितनी कैलोरी लगती है? 540 कैलोरी। कितनी कैलोरी? कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस। बोलो हाँ है ना। So this is latent heat of vaporization और ये लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। बोलो हाँ है ना, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। तो बताओ ज्यादा जबरदस्त कौन है, वेपोराइजेशन की फ्यूजन?
वेपोराइजेशन
वेपोराइजेशन की फ्यूजन। बोलो हाँ है ना, बोलो हाँ है ना, वेपोराइजेशन की ज्यादा है ना।
यस सर।
अब यदि यहाँ वाला पानी पड़ गया हाथ में तो गर्म पानी से जले, किससे जले?
गर्म पानी।
गर्म पानी से, 100 डिग्री सेल्सियस से। और यदि यहाँ वाला पड़ गया तो भाप से जले, किस वाली भाप से? 100 डिग्री सेल्सियस। देखो दोनों का टेम्परेचर सेम है, यहाँ भी 100 है और यहाँ भी 100 है।
हंड्रेड।
अब बताओ ज्यादा खतरनाक किससे जलना होगा, 100 डिग्री सेल्सियस के पानी से या 100 डिग्री सेल्सियस की भाप से?
पानी से।
गलत बात, भाप से। ये देखो इतना सारा मसाला अंदर रखा हुआ है, ये 540 की खतरनाक वाली स्टीम लेकर के हीट लेके आ रही है ये, हाँ है ना।
ताबड़तोड़ एनर्जी है यहाँ भाप के अंदर। यस और नो? क्लियर हो गया? समझ में आ गया? अब हंड्रेड डिग्री सेल्सियस का स्टीम बन गया, बोलो यस। अब इसके ऊपर आप और गर्म कर रहे हो, ये लो भाई साहब, अब तो दौड़ाते जाओ। अब जितनी हीट दोगे टेम्परेचर बढ़ता ही जाएगा, क्योंकि कोई इसके आगे की स्टेट होती नहीं है। समझ में आया ना? काइनेटिक एनर्जी बढ़ती जाएगी, काइनेटिक एनर्जी बढ़ती, बोलो क्लियर कि not clear?
जाएगी।
Clear कि not clear? अब यहाँ पे भैया काइनेटिक एनर्जी बढ़ती जाएगी, वॉल्यूम बढ़ता ही जाएगा, वॉल्यूम बढ़ता ही जाएगा।
जाएगा।
आई बात समझ में ना? कोई दिक्कत? तो यहाँ पे वॉल्यूम आपका बढ़ता जाएगा, इनमें वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा, यहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट है, यहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट है, समझ गए ना? यहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट है, क्यों? क्योंकि जितना पानी था उतना ही पानी है, एक्सपेंशन नहीं हुआ। एक्सपेंशन कहाँ पे हुआ है? यहाँ पे हुआ है, समझ गए ना?
Yes sir.
एक मिनट, जीरो डिग्री सेल्सियस की आइस से लेकर के जीरो डिग्री सेल्सियस का वाटर, फिर वाटर से लेकर के स्टीम, सॉरी वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं होगा, इनमें वॉल्यूम चेंज हो जाएगा, क्योंकि आइस का वॉल्यूम कम होगा, वाटर का वॉल्यूम ज़्यादा होगा, स्टीम का वॉल्यूम और ज़्यादा ज़्यादा होगा, ठीक ना। चलिए, तो मेन चीज़ ये ध्यान रखिएगा, ये ग्राफ को देखिए आप, दो बार लेटेंट हीट इन्वॉल्व हुई है यहाँ पे, एक ये हुई है, बोलिए हाँ, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन और लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। ज़्यादा बड़ी हीट लेटेंट हीट कौन सी है, फ्यूजन की कि वेपराइजेशन की?
Vaporization.
हाँ, 540 लग रही है भाई साहब एक ग्राम पानी में, मतलब एक ग्राम पानी का टेम्परेचर एक ग्राम पानी का बढ़ाने के लिए वन डिग्री सेल्सियस से, समझ गए ना, भाप बनाने के लिए कितनी लग रही है, 540। इसलिए भाप के अंदर बहुत ज़बरदस्त हीट होती है, समझ गए। और उसके बाद टेम्परेचर बढ़ा दो तो क्या नहीं करा सकते हो, इसीलिए इसके आगे का पूरा रीज़न कौन खेलेगा, थर्मोडायनेमिक्स। कौन खेलेगी?
Thermodynamic.
हाँ, गैस का टेम्परेचर बढ़ाओ और जो इंजन चलाना हो चलाओ, समझ गए ना। गैस का टेम्परेचर बढ़ाइए और जौन सा इंजन आपको चलाना हो चलवाइए। आइए देखते हैं, ठीक है ना। तो latent heat, what is latent heat? State को चेंज ना करने के लिए, स्टेट चेंज ना हो, स्टेट चेंज ना हो, state change, the heat energy absorbed और रिलीज, एब्जॉर्ब और Release.
Release.
अभी क्या कर रहे थे भैया, एब्जॉर्ब हो रही थी क्योंकि पानी से जीरो डिग्री सेल्सियस वाटर पे गए हो आइस से, तो हीट क्या करी, गेन करी, एब्जॉर्ब करी है। यहाँ पे भी क्या करी है, एब्जॉर्ब करी है, क्योंकि पानी से भाप बनाए हो, steam, water to steam, yes और no. So the heat energy absorbed और रिलीज, दोनों चीज हो जाएगा। एब्जॉर्ब के लिए डेल्टा क्यू पॉजिटिव और रिलीज के लिए delta Q negative at a constant temperature.
Negative.
ये देख लो भाई साहब, टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ है। पहले वाले में कांस्टेंट टेम्परेचर था जीरो डिग्री सेल्सियस, पहले वाले में कांस्टेंट टेम्परेचर था कितना, जीरो, और बाद में कितना था, हंड्रेड, बाद में कितना था, ये देखो टेम्परेचर पहले वाले में जीरो जीरो ही था और दूसरे वाले में टेम्परेचर देखो कितना हंड्रेड ही बना रहा। बोलो हाँ है ना। तो ध्यान देंगे, the heat energy absorbed और release at constant temperature per unit mass for change of state is called latent heat.
समझ गए? पर यूनिट मास मतलब वही एक ग्राम के लिए एक डिग्री सेल्सियस है ना, per unit mass for change of state, state change करने के लिए, टेम्परेचर तो चेंज होना ही नहीं है, काय का
Yes sir.
Tension ही नहीं टेम्परेचर का, टेम्परेचर चेंज होना ही नहीं है। तो बच्चों मेरे, अगर एक ग्राम के लिए लगने वाली लेटेंट हीट एल है, कितनी हीट है? एल, तो बच्चों एम ग्राम के लिए लेटेंट हीट कितनी लगेगी? एम इंटू एल, इसलिए Q total heat equal to mass into L, M into L, बोलो हाँ है ना। So heat heat energy absorbed और release during the change in state given by Q equal to M L, where M is the substance, L is the latent heat. इसकी यूनिट क्या होती है लेटेंट हीट की, निकाल लो भैया। एल इक्वल टू कितना आ जाएगा बोलो, यहाँ से एल इक्वल टू आ जाएगा क्यू बाई एम। क्यू को किसमें नापोगे? जूल में, एम को किसमें नापोगे? किलोग्राम में, तो आंसर आ जाएगा जूल पर Kilogram, और इसकी डायमेंशन फलाना ढिमाका डम डम डम।
Kilo.
बोलो क्लियर है?
Yes sir.
चलो आ जाओ, ठीक है ना बच्चों जी। Water is normal boiling point, low water boil होता है, water is normal boiling point और condensation temperature 100 degree Celsius, then the latent heat of vaporisation. देखा था आपने 100 डिग्री सेल्सियस पर पानी था, वाटर था, बोलो हाँ। गर्म करते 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 हीट देते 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 100 डिग्री सेल्सियस की क्या बन गई थी? भाप बन गई थी, स्टीम बन गई थी, बोलो हाँ। क्लियर हुआ?
Yes sir.
तो इसको चेंज होने के लिए एक ग्राम पानी को जो हीट देनी पड़ेगी वो कितनी है? 540 कैलोरी पर ग्राम।
Gram.
समझ में आ गया? 540 कैलोरी पर ग्राम, 540 कैलोरी देनी पड़ेगी एक ग्राम को, 540 कैलोरी एक ग्राम को देनी पड़ेगी, बोलो हाँ। और यदि जूल में बात करोगे तो 2260 किलो जूल पर किलोग्राम केजी, समझ गए? वही ऊपर कैलोरी में 4.2 और 1000 का नीचे मल्टीप्लाई करने पर। तो या तो एक ग्राम की बात करोगे तो 540 कैलोरी पर ग्राम कह लो, या 2260 जूल पर Kilogram.
Kilogram.
आ गया? क्या है ये? Latent heat of vaporisation, latent heat of Vaporisation बड़ी जबरदस्त है।
Vaporize.
अब देख लो पानी के लिए फ्रीजिंग करने के लिए zero degree Celsius, zero degree Celsius के वाटर आइस को, किसको? आइस को गर्म कर रहे हो, जीरो डिग्री सेल्सियस के वाटर में बदलना है। आज पहली बार जिंदगी में पता चला है कि आइस को वाटर में जब तक बदलता है तो कोई टेम्परेचर चेंज नहीं होता।
नहीं हो।
आज तक तो यही सोचते थे कि भैया पानी, बर्फ को गर्म करोगे पानी में तो टेम्परेचर चेंज होगा, यही सोचते थे ना, बोलो जोर से हाँ।
Yes sir.
मगर आज पता चल गया है कि आइस जब वाटर में बदलेगा जीरो डिग्री सेल्सियस में तब तक कोई टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, तब तक कोई टेम्परेचर चेंज नहीं होगा।
नहीं होगा।
तो वो टेम्परेचर चेंज कहाँ जाएगा, उसकी जो हीट होगी वो कहाँ जाएगी, वो हीट केवल इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन को कम करने के प्रयास में मजदूरी करेगी, समझ गए ना। और वो हीट कितनी लगेगी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कितनी हीट देनी पड़ेगी, 80 कैलोरी पर ग्राम, 80 कैलोरी पर ग्राम, मतलब एक ग्राम को कितना कैलोरी लगेगा, 80 कैलोरी।
पर ग्राम।
बोलो हाँ।
Yes sir.
और यदि जूल की बात की जाए 336 जूल किलो जूल पर किलोग्राम, समझ गए। मोल में 360 किलो जूल पर मोल, ये सब रट्टे वाले पॉइंट हैं। मेन ये है 80 कैलोरी पर ग्राम, पर ग्राम। समझ में आ गया कि नहीं आया? तो आपने देखा कि भाप जो होती है, पानी से भाप बनने के लिए 540, मतलब लगभग 7 गुना एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, हाँ या ना?
Yes sir.
तो गर्म पानी से जलोगे तो कम हर्ट होगा, मगर भाप से जलोगे तो जबरदस्त हर्ट होगा। समझ गए?
Yes.
Clear हुआ कि नहीं हुआ? इसीलिए जो कॉफ़ी बनाने वाली मशीन होती है जिससे भाप निकलती है, स्टीम निकलती है, उसको बड़े अच्छे से ऑपरेट करना पड़ता है। यदि उसकी स्टीम हाथ में पड़ गई तो बड़ी दिक्कत होती है। समझ गए
Yes sir.
भाई? देखिए आगे, अब इसका रेजोल्यूशन पढ़ते हैं। It is more painful to get burned by steam rather than by boiling water at 100 degree centigrade. 100 degree Celsius पे उबलते पानी से अच्छा है, अच्छा नहीं है, खतरनाक है। क्या खतरनाक है? कि आप स्टीम से जलेंगे। अगर स्टीम से जलेंगे तो ज़्यादा खतरनाक है। It is more painful to get burn by steam rather than by boiling water at 100 degree centigrade. समझ में आ गया? Because water get converted at 100 degree centigrade, समझ गए ना? वाटर को कन्वर्ट करने के लिए जो वाटर कन्वर्ट होता है 100 डिग्री स्टीम पर, क्या करेगा? देखो भाई, it gives five three thirty six heat, five thirty six. ये थोड़ा सा इन लोगों ने परेशान कर दिया यहाँ पर, आप मेरी भाषा में समझ लो भैया। जब आप पानी से जलते हो और उसकी तुलना में आप भाप से जलते हो तो आपको जो एक्स्ट्रा हीट मिलती है वो कितनी मिलती है? 540 कैलोरी, 540 कैलोरी पर ग्राम, 540 कैलोरी पर ग्राम, मतलब एक ग्राम भाप जो होती है अपने अंदर कितनी हीट कंटेन करती है? 540 कैलोरी। अब बाकी आप जितने ग्राम से जले होंगे तो उतने का मल्टीप्लाई कर दो। मतलब यदि एक ग्राम की मैं तुलना करूं तो लोगों ने फाइव, फाइव फोर्टी थ्री लिखना चाहिए यहाँ पे, सॉरी फाइव फोर्टी लिखना चाहिए, फाइव थर्टी सिक्स नहीं, कितना लिखना चाहिए?
Five forty.
540। समझ में आ गया? So it is clear that steam at 100 degree centigrade had more heat than 100 degree centigrade boiling of water. बोलो जी हाँ या ना?
Yes sir.
Clear कि not clear?
Clear.
Any problem? चलिए अगली बात करते हैं।
अगली बात करते हैं। After snowfall the temperature of the atmosphere become very, after snowfall the temperature of atmosphere become very, this is because snow absorbs at the heat from atmosphere so down so in mountains when snowfall no one not feel but when is ice melt. हाँ भाई, ये क्या कह रहा था मैं समझ गया, अब मैं समझा देता हूँ। इनका कहना है after snowfall the temperature of the atmosphere become very low, very low. अब ये प्रैक्टिकल सिचुएशन है भैया, जब शिमला घूमने जाओगे तब आनंद आएगा इसका, जब मनाली घूमने जाओगे तब आपको ये चीज़ फील होगी। क्या होता है मैं आपको बता दूँ बेटा, जब तक ये मनाली के खूबसूरत पहाड़ और यहाँ आरुष अपना मस्ती करता हुआ, उई, ऊ, बर्फ का गोला फेंका इसने, ठीक है ठीक है, ये भाई साहब, और ऊपर से बर्फ गिर रही है, ऊपर से बर्फ गिर रही है, आइस स्नोफॉल हो रहा है। बच्चों जब तक स्नोफॉल होता रहेगा, जब तक स्नोफॉल होता रहेगा तब तक वेदर का टेम्परेचर नहीं गिरेगा, तब तक टेम्परेचर नहीं गिरेगा, वैसे का वैसा आपको लगेगा माहौल। समझ गए?
Yes sir.
अब जैसे ही स्नो, जैसे ही स्नोफॉल रुक जाएगा, स्नोफॉल क्या हो जाएगा?
रुक जाएगा।
कड़ाके की गलन पड़ेगी, ठंड का भी पिताजी गलन, समझ गए ना? आइस मेल्ट होना शुरू होगी। क्या होना शुरू होगी? आइस, बोलो हाँ या ना?
Melt.
आइस मेल्ट होती है, आइस मेल्ट होगी भाई साहब। मेल्ट होने के लिए आइस जीरो डिग्री सेल्सियस की आइस जीरो डिग्री सेल्सियस के वाटर में बदलेगी। समझ रहे हो मेरी पूरी बातें?
Yes sir.
Zero degree Celsius की आइस क्या बदलेगी? जीरो डिग्री सेल्सियस के Water में।
Water.
पक्की बात? तो जीरो डिग्री सेल्सियस की आइस जीरो डिग्री सेल्सियस के वाटर में बदलेगी, तो बिना अपना टेम्परेचर चेंज करे आइस क्या करेगी? हीट एब्जॉर्ब करेगी। क्या करेगी?
Heat absorb.
बोलो, करती कि नहीं करती है? और किस रेट से एब्जॉर्ब करेगी? 80 कैलोरी पर ग्राम। बोलो हाँ, 80 कैलोरी पर ग्राम।
Ground.
जबरदस्त तरीके से बेटा हीट एब्जॉर्ब करेगी। और हीट कौन देगा? एटमॉस्फेयर ही तो देगा, कौन देगा? आप थोड़ा ना दोगे।
Yes.
समझ गए? तो जैसे ही ये एब्जॉर्ब करेगी बेटा एटमॉस्फेयर तगड़ा वाला ठंडा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तगड़ा वाला।
ठंडा हो जाए।
हाँ, समझ में आया?
Yes.
तो जब तक बर्फबारी है भाई साहब तब तक तो बहुत मजे हैं, उसी समय बर्फबारी में होते में चले जाओ और निकल करके आ जाओ। जैसे बर्फबारी बंद हुई, बर्फबारी रुकी, समझ गए ना, और बर्फ ने पिघलना शुरू किया, हड्डी कपा देगी ऐसी वाली ठंड, समझे? ये वही लिखा हुआ है। After snowfall the temperature of the atmosphere become very cold, very low. This is because snow absorb the heat from the atmosphere to down. बोलो हाँ।
Yes sir.
So in the mountains when snow fall one does not feel too cold, but wet wet ice melts he does he feels too cold. जब पिघलती है बर्फ, समझ गए ना?
Yes sir.
तो जब ज़्यादा बर्फ पड़े डरने की बात नहीं है, खूब खेलो, खूब मस्ती करें वहाँ पे, तब कोई टेंशन वाली बात नहीं है। खूब बर्फ गिरे उतनी ठंड नहीं पड़ेगी, और बल्कि जितनी ज़्यादा गिरेगी वो जमा रहेगा उतना बर्फ, पिघलने ही नहीं देगा उसको। दिक्कत कब होगी? जब बर्फ पिघलेगी, समझ गए ना?
Yes sir.
हाँ। और दूसरी दिक्कत होती है हवाओं से। दूसरी दिक्कत किससे होती है?
हवाओं से।
अगर हवा ना चले तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर चाहे आप कहीं भी चले जाएं। ओके, आगे। There is more shivering effect of ice cream on teeth as compare that of water obtained from ice. This is because when ice cream down it absorbs large amount of heat from teeth. बच्चों वाला सवाल है, ठीक है ना भाई?
Yes sir.
ठंडे पानी से ज़्यादा आइसक्रीम खाने में दांत कपकपाते क्यों हैं? ठंडा पानी पीने में नहीं कपकपाते हैं, क्योंकि आइसक्रीम कोल्ड होती है तो ज़्यादा हीट मांगेगी आपके मुंह से, तो हीट मुंह से जाएगी तो कपकपाहट होगी और ठंडा पानी नहीं लेगा।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
सिंपल, चलो कोई लॉजिक नहीं इसमें ज़्यादा। अगली बात करते हैं melting. What is melting? Conversion of solid into the liquid, है ना?
Liquid state.
बर्फ पिघल गई तो solid into the liquid state is called at constant temperature. पकड़ो बात को, एट कांस्टेंट, क्योंकि मैंने बताया है भाई सब याद रखना, जब स्टेट चेंज होगी तो टेम्परेचर चेंज एट नहीं होगा, भूल गया।
Temperature. होगा।
जब स्टेट चेंज होगी, ये देखो स्टेट चेंज हो रही है यहां से यहां, हो रही कि नहीं हो रही है? क्या है ये? आइस। क्या है ये? और ये, ये क्या है? वाटर। स्टेट चेंज हुई कि नहीं हुई?
Yes sir.
State change हुई कि नहीं हुई? आइस क्या था? सॉलिड था ना, और वाटर क्या है? लिक्विड है ना, तो स्टेट चेंज हुई कि नहीं हुई है?
नहीं हुई।
अब कैसा चेंज कराओगे? सॉलिड से लिक्विड कर दिए हो ना, स्टेट चेंज हुई कि नहीं हुई?
हम्म। हुई।
हुई ना, मगर टेम्परेचर चेंज हुआ क्या? नहीं हुआ। ये भी जीरो पे था और ये भी, तो यार याद कर लो, स्टेट चेंज होती है तो टेम्परेचर चेंज, क्योंकि पूरी पूरी एनर्जी धागे खोलने में लग जाती है ना, दूर दूर करने में।
Zero.
बता तो दिया, स्टेट चेंज होती है तो टेम्परेचर चेंज नहीं होता है। क्लियर हुआ कि और बताएं?
Yes sir.
तो इसलिए मेल्टिंग होगी तो किस पे होगी? कांस्टेंट टेम्परेचर पे। बोलो हाँ। बॉइलिंग होगी तो किस टेम्परेचर पे होगी?
Constant.
Constant पे। पानी की मेल्टिंग बिल्कुल फिक्स पे होगी जीरो डिग्री सेल्सियस पे। पानी की बॉइलिंग बिल्कुल कितने पे होगी? हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे। बोलो हाँ या ना?
Yes sir.
इसलिए बॉइलिंग कांस्टेंट होती है, सौ पे ही होती है। क्लियर हो गया? So this is called melting. ठीक, अब एग्जाम में आ गया आपको melting occurs at, melting occurs option है A zero degree Celsius, option B है जीरो टू टेन, तीसरा option at all temperatures above zero, at all temperature above
At
Zero.
Zero, और चौथा कुछ और दे दिया माइनस हंड्रेड दे दिया, फलाना ढिमाका कुछ भी। बहुत सारे बच्चे किस पे टिक लगाएँगे बोलो?
zero degree Celsius.
पक्का? पानी पिघलता है जीरो पर या जीरो के ऊपर, जीरो से लेके जीरो तक सब पे?
Zero पर।
जीरो पर, समझ गए ना? और यदि ये ना जानते तो सब लोग लगाते थे अरे जीरो से तो शुरू होता है ना, उसके ऊपर तो गैस खोल के ऑन कर दो तो पिघलता ही रहेगा। बोलो भाई साहब, हाँ या ना?
Yes.
अब भैया कन्वर्जन केवल जो होता है कांस्टेंट टेम्परेचर पे होता है बच्चा। हाँ, एक समझ में आया कि नहीं आया?
Yes.
अब पढ़ते हैं इवेपोरेशन। क्या पढ़ते हैं?
Evaporation.
Conversion of liquid into the vapour at all temperature. याद रखना बॉइलिंग नहीं है भाई साहब, ये बॉइलिंग नहीं है, ये, ये क्या है?
Evaporate.
Evaporation. जब तुम छत में पानी रख करके आओगे, अभी सुबह सुबह रख दोगे दस बजे पानी छत में गिलास भर के यहाँ तक, और शाम को जाओगे तो पानी इतना बचेगा। बोलो हाँ,
Yes sir.
Yes sir.
कहाँ चल गया? इवेपोरेट होके ऊपर चला गया। क्या होके चला गया?
Evaporate.
Evaporate होकर के। समझ गए ना? तो इवेपोरेशन एक सरफेस से होता है, हमेशा ऊपर वाले सरफेस से।
Yes sir.
तो क्या टेम्परेचर क्या सौ डिग्री हो गया आज का?
नहीं sir.
भाई ह्यूमन के शरीर का ही टेम्परेचर सैंतीस डिग्री सेल्सियस है, हम लोग चालीस पैंतालीस में मर जाएँगे, अभी तो ठंड चल रही है। तो क्या सौ डिग्री सेल्सियस हो गया? उबल गया पानी? उबला नहीं है, ये इवेपोरेट हुआ है, याद रखिएगा। इवेपोरेट केवल सरफेस से होता है। किससे होता है? और Boiling दाने दाने में हर जगह होती है, बॉइलिंग का असर हर जगह होता है, मगर इवेपोरेशन का असर केवल सरफेस पे होता है।
Surface. Surface में।
आई बात समझ में ना? तो याद रखना एवेपोरेशन एट ऑल टेम्परेचर। मान लो ऑब्जेक्टिव आ गया इस एग्जाम्पल में, एवेपोरेशन हैपेंस ऑप्शन में बन करके आ गया जीरो डिग्री, सौ डिग्री, माइनस दो सौ तिहत्तर केल्विन, और लिखा होगा एट ऑल टेम्परेचर। बोलो क्या लगाओगे टिक?
Hundred degree.
बहुत शानदार, हंड्रेड बोल रहा है ये।
ले आओ बाहुबली की तलवार। देखने के बाद भी कह रहा है हंड्रेड डिग्री। हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे क्या होती? बॉइलिंग होती कि इवेपोरेशन होता है?
बॉइलिंग होती है।
और हमने क्वेश्चन क्या पूछा है?
इवेपोरेट
एवेपोरेशन। तो एवेपोरेशन किस टेम्परेचर पे होगा?
ज़ीरो.
अरे यार, किस पे होगा आयुष?
ऑल
ऑल टेम्परेचर पे होगा भाई। अभी तो देखे हो ना, छत पे रख दिया तो धूप पड़ी नहीं पड़ी, ठंड पड़ी तो भी पानी भाप बन के उड़ा कि नहीं उड़ा?
Yes sir. उड़ा।
तो ऑल टेम्परेचर पे उड़ा कि नहीं उड़ा?
उड़ा।
तो आंसर क्या होगा?
All temperature.
अभी आया समझ में कि नहीं आया?
Yes.
पक्का ना भाई? कोई डाउट? ऑल टेम्परेचर बेटा बॉइलिंग होती है सौ पे, वो भी किसकी? वाटर की। किसकी होती है?
Water.
Water की। अब बॉइलिंग पढ़ रहा हूं मैं, याद रखना मैंने बॉइलिंग पढ़ा है, बॉइलिंग ऑफ वाटर नहीं पढ़ा है, समझ गए ना? हम बॉइलिंग सोचते हैं तो सीधे हमारा मन पकड़ता है पानी को। बॉइलिंग को हिंदी में बोलते हैं उबलना, उबालना। क्या बोलते हैं?
उबालना।
उबालना। और इसको बोलते हैं खौलना भी बोलते हैं, सुना होगा, खोलना ले खोलना हो गया भाई, खून खौल गया। क्या बोलते हैं?
खून खौल।
खून खौल गया। ओम को देखते ही आयुष के मन में खून खौल गया। ठीक है, तो भाई बॉइलिंग, बॉइलिंग मतलब उबालना, खौलना। अब बॉइलिंग क्या होती है ये समझ लो। सौ डिग्री सेल्सियस पर पानी की होती है, मगर होती क्या है? When a liquid is heated gradually, लगातार, at a particular temperature, saturated vapor pressure of the liquid becomes equal to the atmospheric pressure. आहा हा हा, क्या सिंपल लाइन कह दी इसने। ये देखिए भैया, ये पानी है, ये क्या है भाई साहब? पानी है। ऊपर से एटमॉस्फेयर का प्रेशर है, बोलो हाँ।
हाँ।
वो कह रहा है यहां से नीचे छोटी छोटी भाप बन रही हैं, बनना चाह रही हैं।
Yes.
वो कहती हैं हमें जाने दो। ऊपर वाला एटमॉस्फेयर कहता सिट डाउन, नीचे चले जाओ। बोलो हाँ।
Yes.
Clear हुआ? हल्की सी गर्मी हुई, ये सैचुरेटेड वेपर प्रेशर थोड़ा सा बढ़ने लग गया, ऊपर जाएं क्या? चलो हाँ, may I go to washroom, दो लोग निकल जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे बच्चों को बोल दिए, हाँ है ना, ज़्यादा को नहीं जान दी। फिर और हम टेम्परेचर बढ़ाते गए, नीचे का भी प्रेशर क्या होता गया? बढ़ता गया। नीचे का भी प्रेशर क्या होता गया? देखो ऊपर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वन एटी एम, बोलो हाँ, और नीचे का सैचुरेटेड वेपर प्रेशर है जो वेपर डालती है लिक्विड के फेज के ऊपर, बोलो हाँ।
Yes. Yes.
हम नीचे से ये भी धक्का दे रहे हैं, बोलो हाँ। गरम करते गए, एक सिचुएशन आई, इन्होंने बोला हमला, आक्रमण, तोड़ो, और इन्होंने तोड़ दिया इसको, बोलो हाँ।
Yes.
फिर क्या होगा? लिक्विड पूरा का पूरा निर्बाधित रूप से, निर्बाध रूप से, फ्लुएंटली बिल्कुल बाहर की ओर वेपर बन के उड़ता जाएगा। समझ गए ना? जैसे सेना घुस आती है गेट तोड़ के, हाँ या ना?
Yes sir.
तो इस अवस्था को, इस सिचुएशन को हम क्या बोलेंगे बेटा? बॉइलिंग। क्या बोलेंगे?
Boiling.
Boiling. तो पढ़ते हैं, ये आएगा क्वेश्चन, लिखने को आएगा डेफिनेशन, ठीक है ना?
Yes.
When a liquid heated gradually at a particular temperature, saturated vapor pressure, ये भैया सैचुरेटेड वेपर प्रेशर, ये उसका वेपर प्रेशर है जो लिक्विड क्रिएट करता है। टिक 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 of the liquid become equal to the atmospheric pressure, ये ऊपर वाला है, हाँ है ना, atmospheric. Now bubbles of vapour rise to the surface of liquid, equal हो गया, अभी तो इक्वल हो गया तो कैंसिल कर दिया। अब क्या होगा, इसके बबल्स राइज करना शुरू हो जाएँगे। Bubbles rise, now bubbles of vapour rise the liquid, ये जो अंदर बबल बन रहे थे वो सरफेस को तोड़ के कहाँ भाग जाएँगे, ऊपर। पहले बुलबुले अंदर ही बन रहे थे, अब कहाँ भागने लगेंगे, ऊपर। This process is called boiling of the liquid. क्या कहलाती है, बॉइलिंग ऑफ the liquid. समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है बेटा, जब कोका कोला की बोतल खोलते हैं ना, कोका कोला की बोतल जब खोलते हैं, बोलो हाँ, तो यहाँ खोलते में हटाया और यहाँ से निकलता है, फिज निकलता है ना, तो क्या होता है, क्या होता है बेटा, इसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड है।
Yes sir.
क्या है ये?
Carbon dioxide.
तो कुछ कार्बन डाइऑक्साइड इवेपोरेट हो जाती है। क्या हो जाती है?
Evaporate.
Evaporate, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड का जो वो है मेल्टिंग पॉइंट है, बॉइलिंग पॉइंट है, बहुत कम है, बहुत क्या है, कम है, हमारे एटमॉस्फेयर की तुलना से बहुत कम है, तो इसलिए फट से वो भाग गई निकल करके।
कम है।
चलिए, <clears throat> the temperature at which liquid boils called boiling point. The boiling point of water increases with increase in pressure and decreases with decrease in pressure. ये अच्छी लाइन है भाई साहब। अगर आप प्रेशर इंक्रीज करोगे तो बॉइलिंग पॉइंट क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाएगा। बोलो हाँ या ना? कैसे समझ लो इसको, प्रेशर एक्टिविटी समझ लो। ये तुम्हारे पास एक सिलेंडर है, इसके अंदर पानी भरा हुआ है, बोलो हाँ, और ये एक पिस्टन लगा हुआ है, इस पे होल है, बोलो हाँ, क्योंकि होल है तो बाहर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर पूरा अंदर आ जाएगा। कितना है होल? वन एटी एम। कितना होल है? अब यहाँ से गरम करा, बोलो हाँ, भाप बनना शुरू, भाप बनना शुरू, मगर तुमने क्या करा, ऊपर ठपरी लगा दी, बोलो हाँ, और ठपरी लगा के इसको नीचे और दबा दिया, आ, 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 यहाँ पे आ गया, बोलो हाँ, समझ गए? क्या कर दिया इनको, ये जो विद्रोह कर रही थी गैसेस, इनको तुमने कुचल दिया, चलो नीचे, चल चल नीचे, बाहर निकलेंगे ससुरा, चल नीचे इनको, बोलो हाँ या ना, दबा दिया, बोलो हाँ या ना। अब प्रेशर क्या हो गया, बढ़ गया, बोलो हाँ, प्रेशर बढ़ गया, तो तुम कह रहे हम बताते हैं तुमको, और नीचे से जल जला रे लिया भट्टी, डाल कोयला उस, यहाँ से आओ जलाया, बोलो हाँ, तो ये फिर बोलेगा चल ऊपर, भागे यहाँ से, नीचे से गैस बढ़ाएगा। बोलो हाँ।
यस
तो हुआ क्या, ऊपर से तुमने प्रेशर बढ़ाया और इधर से बॉइलिंग पॉइंट भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है।
बढ़ रहा है।
आई बात समझ में ना? तो भैया यही चीज है। The temperature at which liquid boils is called boiling point. The boiling point of the water increases with increase in pressure, है ना। और प्रेशर को डिक्रीज कर दोगे तो बॉइलिंग पॉइंट भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा।
डिक्रीज
बोलो हाँ, क्लियर हुआ। अब अगला प्रोसेस सब्लिमेशन जानते होगे। सब्लिमेशन मतलब किसी सॉलिड को ले लो और सीधे वो भाप में बदल जाए, वेपर में। Direct conversion of solid into the vapour. Kapoor लीजिए घर में, कपूर को लीजिए और रख दीजिए किसके ऊपर, तवे के ऊपर, है ना, और यहाँ से गर्म कर दीजिए। देखिएगा धीरे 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 कपूर गायब हो जाएगा, तेल भी नहीं छोड़ेगा, सीधे क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा।
गायब।
<clears throat> समझ गए? तो इस प्रोसेस को बोलते हैं सब्लिमेशन। क्या बोलते हैं? The conversion of solid into vapour. Vapour बन के उड़ गई, वेपर बन के उड़ गई। अब यदि यहाँ पर आप कटोरी रख दीजिए कि स्टील की, बोलो हाँ, एक कटोरी रख दीजिए, तो ये वेपर उड़ेगी और यहाँ ठंडी कटोरी होगी तो जाके डिपॉजिट हो जाएगी।
Yes
बोलो हाँ।
yes
और इसको ठंडा, इसको उठा के निकाल लो वेपर को, बंद कर दो गैस को, भाप बन के उड़ जाएगी, थोड़ी देर ठंडे होने दो, फिर कटोरी को आपने निकाला तो आप देखेंगे यहाँ पर कटोरी में कपूर लगा होगा। समझ गए ना? पाउडर, पाउडर उसको हाथ से ऐसे कचोट लेना तो पाउडर पाउडर करके निकल के आ जाएगा। समझ में आया ना? तो क्या है, the conversion of vapour into solid state, into solid state, vapour का सॉलिड स्टेट में कन्वर्जन, वेपर का सॉलिड स्टेट में conversion is called hoar frost. क्या कहलाता है?
और
होर फ्रॉस्ट। ऐसे बिल्कुल छोटे छोटे दाने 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 के रूप में बैठी होगी, समझ गए ना? इसको हम बोलते हैं होर फ्रॉस्ट। क्लियर हो गया?
यस
इसका दूसरा नाम है सॉलिडिफिकेशन। क्या बोलते हैं?
सॉलिडिफिकेशन
हाँ, चलिए अगले टॉपिक की ओर चलते हैं। अगला टॉपिक है बच्चों कैलोरीमेट्री। यहाँ पे थर्मोमेट्री खत्म होती है और कैलोरीमेट्री यहाँ पे शुरू होती है। कैलोरीमेट्री का हालाँकि मैंने हीट वाला पार्ट थोड़ा पढ़ा दिया आपको। Calorimetry, the branch of heat, it is the branch, this is the branch of heat transfer, this is the branch of heat transfer that deal with the measure of heat, that deal with the measure of heat. समझ गए? That deal with the measurement of heat, जिसमें से हीट को मेजर किया जाता है। The heat is usually measured in calorie और किलो कैलोरी। हीट को कैलोरी या किलो कैलोरी में मेजर करते हैं।
है।
अब हीट को मेजर करने के लिए एक ही प्रिंसिपल लगता है बच्चों, principle of calorimetry. Principle of calorimetry.
Calorimetry.
Principle of calorimetry कहता है when a heat hot body is mixed with a cold body. अगर कोई हॉट बॉडी है 40 डिग्री सेल्सियस की और कोल्ड बॉडी है 30 डिग्री सेल्सियस की, जब दोनों को मिक्स कर दिया जाता है तो टेम्परेचर, दो हीट होती, सॉरी हीट जो होती है वो हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की ओर चलती है। कब तक चलती है?
जब तक दोनों के टेम्परेचर सेम ना हो जाए, जब तक दोनों के टेम्परेचर सेम, तो बच्चे दोनों के टेम्परेचर सेम ना हो जाए। मेरी बात सुन रहे हो? तो समझना कंसेप्ट। ये बॉडी है बेटा, इसका टेम्परेचर है थीटा वन, थीटा, इसका मास है एम वन, इसकी स्पेसिफिक हीट है एस वन। बोलो हाँ। दूसरी बॉडी है जिसका टेम्परेचर है, जिसका नाम है एम टू, बॉडी का मास एम टू, इसका टेम्परेचर कितना है थीटा टू, और टेम्परेचर इसकी स्पेसिफिक हीट कितनी है एस टू। हाँ या ना? ठीक है। ये मान लो एक लोहे का ब्लॉक है और ये कॉपर का ब्लॉक है, दोनों अलग-अलग टेम्परेचर पे थे, एक 40 पे था, एक 30 पे था, आपने दोनों को ज्वाइन कर दिया। बोलो हाँ या ना? दोनों में से हीट का आदान प्रदान होगा, दोनों में से हीट का आदान प्रदान होगा, तब तक होगा जब तक कि दोनों का टेम्परेचर सेम ना हो जाए। समझ गए? जब तक कि दोनों का टेम्परेचर सेम ना हो जाए। अब जानने की बात यह है कि टेम्परेचर सेम होने के बाद इस पूरे जंक्शन का टेम्परेचर कितना बनेगा, क्योंकि 40 से लेके 30 के बीच में 10 नंबर हैं। बोलो हाँ, 31 है, 32 है, 33 है, बोलो यस, 34 है, 35 है, 39 है, बोलो हाँ है ना।
Yes sir.
तो सुई कहाँ पे आपके टिपकेगी? तुम्हारा मन कह रहा होगा सर 35 का, ना मेरा ना तेरा, चल बीच का ले लेते हैं। बोलो हाँ है ना। बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत। समझ में आया? बिल्कुल गलत है भाई। तो इसको निकालने के लिए कि ये सुई कहाँ पे टिकेगी भाई, टेम्परेचर कॉमन कितना बनेगा, तो इसके लिए एक कंसेप्ट होता है, जितना ये हीट देगा, ध्यान रखना दान किस चीज का हो रहा है, हीट का हो रहा है कि टेम्परेचर का? हीट का। बोलना पड़ेगा आप लोगों को, किसका दान हो रहा है?
हीट का।
हीट का। तो हीट का दान हो रहा है, और हीट का दान तब तक होगा जब तक ये लेगा, जब तक ये लेगा, और तब तक लेगा जब तक दोनों का टेम्परेचर इक्वल नहीं हो जाता है।
लेगा।
ये तो जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में बात हो चुकी इस चीज की। तो कंसेप्ट लगेगा heat lost equal to heat gain, heat lost equal to heat gain. तो principle of calorimetry, when a heat body mix with a cold body then heat lost by hot body, heat lost by hot body is equal to heat gain by cold body. मेरी बात समझ में आई बच्चों? तो क्या रूल रहेगा? मान लो ये दोनों मिल करके हीट वीट खाने के बाद एक टेम्परेचर पे आ गए हैं जिसका नाम ये थीटा वन था, ये थीटा टू था। मान लो टेम्परेचर हो गया है थीटा, कितना हो गया?
Theta.
तो इसने इसको कितना लुटाया, मैं लिख रहा हूं पहली वाली ने, बोलो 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 एम वन, पढ़े तो formula, heat change equal to M S delta theta, हाँ है ना?
M one.
बोलो एम वन, बोलो एम वन एस वन, समझ गए ना?
Yes.
और ब्रैकेट में डेल्टा थीटा कितना था टेम्परेचर, थीटा वन में से कितना हो गया थीटा, बोलो हाँ।
M one S one theta one minus theta, इतना ही ना चेंज हुआ है, इक्वल टू हीट गेन। चलो हीट गेन कितना हुआ बोलो, एम टू एस टू, और change in temperature theta minus theta two. समझ में आ गया? इस कंसेप्ट से एक न्यूमेरिकल आपका पक्का है, स्कूल में शायद टीचर ने बताया हो, बड़ा महान न्यूमेरिकल बनता है इससे। M one S one theta one minus theta equal to M two S two theta minus theta two, heat given equal to heat taken. समझ में आया? जितना देंगे उतना ही ना लोगे। क्लियर है? आ गया समझ में? अब चलिए, तो इससे बच्चों प्रचंड महाप्रचंड महाभयंकर बाहुबली टाइप के न्यूमेरिकल हम लोग आने वाले करने वाले हैं। समझ गए ना? आधा चैप्टर ये लपेट लेगा ये कंसेप्ट कैलोरीमेट्री का। समझ गए ना? महाभीषण भयंकर न्यूमेरिकल करने के लिए तैयार रहें आप लोग। अगला टॉपिक इसका लास्ट आता है। आपको मैंने बताया था कि इस टॉपिक के तीन पार्ट हैं, कैलोरीमेट्री, थर्मोमेट्री और थर्मल एक्सपेंशन या हीट ट्रांसफर, है ना। तो अब आता है अपना हीट ट्रांसफर वाला पार्ट। चलिए हीट ट्रांसफर पढ़ते हैं। तो हीट ट्रांसफर में सबसे पहली चीज है थर्मल एक्सपेंशन। थर्मल एक्सपेंशन बहुत आसानी से समझा जा सकता है थर्मल एक्सपेंशन कि अगर आप किसी मेटल को हीट से एक्सपोज कर देते हैं तो इसकी लंबाई में बढ़ोतरी हो जाती है, इसकी लंबाई एक्सटेंड कर जाती है। आज तक आपको लेंथ ही पता था, बट यदि आप देखेंगे तो इसका ये लंबाई एक तरफ से नहीं बढ़ेगी, ये चारों तरफ से बढ़ेगी, हाँ या ना? क्योंकि वाइब्रेशन जो होगा एटम्स का वो केवल यहीं यहीं नहीं होगा, वो ऊपर इधर भी होगा, हाँ या ना, ऊपर नीचे भी होगा। क्यों? क्योंकि मॉलिक्यूल थ्री डी वाइब्रेट करते हैं, आगे पीछे ऊपर नीचे सब तरफ, बोलो हाँ या ना। तो लेंथ भी बढ़ेगी, एरिया भी बढ़ेगा और वॉल्यूम भी बढ़ेगा। तो तीन प्रकार के एक्सपेंशन होंगे, expansion in length, expansion in area और expansion in volume. Increase in size on heating is called thermal expansion. There are three type of thermal expansion. पहला है expansion in solid, expansion in liquid, expansion in gas. समझ गए? अब देखते हैं सबसे पहले एक्सपेंशन इन सॉलिड। अब सॉलिड में एक्सपेंशन भी तीन टाइप के हैं, समझ गए? सॉलिड में एक्सपेंशन भी तीन टाइप के हैं। नंबर वन लेंथ में एक्सपेंशन, दूसरा एरिया में, और तीसरा वॉल्यूम में। तीसरा किसमें? वॉल्यूम में। समझ गए ना? जो लेंथ में एक्सपेंशन की घटना है उसको बोलते हैं लीनियर एक्सपेंशन। क्या बोलते हैं? जो वॉल्यूम में एक्सपेंशन की घटना है, सॉरी, जो एरिया में एक्सपेंशन की घटना उसको बोलते हैं सरफेस एक्सपेंशन। क्या बोलते हैं? और जो वॉल्यूम एक्सपेंशन की घटना उसको बोलते हैं हम लोग वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन या सुपरफिशियल एक्सपेंशन।
बोलो समझ में आया कि नहीं आया? तो तीन प्रकार के एक्सपेंशन है और तीन प्रकार के एक्सपेंशन में तीन प्रकार के नए कोफिशिएंट आपके सामने आने वाले हैं। वो मटेरियल की क्वालिटी होती है। अगर कोई लंबाई में बढ़ना चाहता है, ज़्यादा जोर से लंबाई में बढ़ना चाहता है, तो उसका एक temperature coefficient of linear expansion होता है, जिसको बोलते हैं अल्फा। कोई अगर एरिया में बढ़ना चाहता है तो उसका एक टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है, उसको बोलते हैं बीटा। और कोई पूरे वॉल्यूम में बढ़ना चाहता है तो उसका टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है गामा। तो इनको हम बोलते हैं अल्फा, बीटा और गामा। समझ गए ना? टेम्परेचर लीनियर कोफिशिएंट, समझ गए ना? ये एरियल कोफिशिएंट और ये सुपरफिशियल कोफिशिएंट। क्लियर हो गया? या coefficient of linear expansion, coefficient of areal expansion या कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन। अब सबसे पहले देखते हैं expansion in solid. There are three type of expansion takes place in solid. Linear expansion, first expansion in length on heating is called linear expansion. Main formula काम की चीज नोट करेंगे। इंक्रीज इन लेंथ होता है, नई वाली लेंथ एल डैश कह लो या एल टू कह लो इक्वल टू पुरानी वाली लेंथ ब्रैकेट में one plus alpha delta T, alpha delta T. एक और फार्मूला बनता है L dash equal to L naught, यानी जीरो डिग्री सेंटी, सेंटीग्रेड पर लेंथ ब्रैकेट में one plus alpha delta T. समझ गए ना? एल वन एल टू क्या थी? शुरू वाला लेंथ और बाद वाला length, after length and final length. Delta T is the change of temperature and alpha is the coefficient of linear expansion. आई बात समझ में ना? यदि हम अल्फा को डिराइव करने की बात करेंगे तो बहुत आराम से बना सकते हैं। अल्फा को डिराइव करना यहाँ से बना लेते हैं। देखिए अल्फा को डिराइव कर लेता हूं मैं, तो L two upon L one, L two upon L one नीचे आ जाएगा। बोलिए इक्वल टू कितना बनेगा? One plus alpha delta T. बोलिए हाँ है ना, बनेगा ना? L two upon L one minus one equal to कितना बन गया? अल्फा डेल्टा टी। इसको सॉल्व कर दीजिए तो ये हो जाएगा L two minus L one upon L one equal to alpha delta T. बोलिए हाँ है ना? L two minus L one क्या है बेटा? Delta L, change in temperature, sorry change in length, change in upon original length. बोलिए हाँ, अपॉन ओरिजिनल लेंथ, और डेल्टा टी को नीचे ले जाइए तो इनटू कितना हो गया? डेल्टा टी। यहाँ क्या बचा? अल्फा। देखिए फॉर्मूला, अल्फा इक्वल टू ऊपर change in length, change in length, नीचे ओरिजिनल लेंथ, ओरिजिनल लेंथ, और नीचे क्या है? Change in temperature, change in temperature. समझ गए ना? तो यूनिट क्या बनेगी? Unit change in length metre, length metre, और नीचे क्या है? Degree Celsius. Metre metre cancel, answer degree Celsius inverse, degree Celsius inverse इसकी यूनिट बनेगी। बोलो हाँ है ना? क्लियर हो गया ना? दूसरा आएगा सुपरफिशियल, सॉरी मैंने सुपरफिशियल वॉल्यूम को बोल दिया था गलती से। सुपरफिशियल होता है सरफेस एक्सपेंशन। क्या होता है? Surface expansion in area on heating is called surface expansion. बेटा फॉर्मूला बहुत ही simple, A two equal to A one bracket में वन प्लस अल्फा की जगह बीटा डेल्टा टी। बोलो हाँ है ना?
बाकी पुरानी कहानी वही है। तीसरा है cubical expansion. Expansion in volume of heating is called cubical expansion. Formula V two equal to V one bracket one plus alpha delta T. तो तीन प्रकार, हाँ गामा, सॉरी बेटा, गामा गामा गामा। तो यहाँ पे तीन प्रकार के एक्सपेंशन होते हैं। एक होता है पहला लीनियर एक्सपेंशन, दूसरा सुपरफिशियल और तीसरा होता है क्यूबिकल। समझ में आ गया? ये गामा की फॉर्मूला जैसे लिखा ला अपन ने। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया ना? बन जाएगा ना? तो गामा यहाँ पे तीन प्रकार के एक्सपेंशन होते हैं और तीनों में रिलेशन होता है alpha is to beta is to gamma equal to one ratio two ratio three. ये मैं आपको अभी डिराइव कराता हूँ, ठीक है ना? तो तीन प्रकार के यहाँ पे एक्सपेंशन हुआ करते हैं। फिर आता है एक्सपेंशन इन लिक्विड, जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना? और एक्सपेंशन इन गैसेस में <coughs> प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है, एक्सपेंशन के प्रैक्टिकल एप्लीकेशन इंपॉर्टेंट पॉइंट। चलिए मेनली यहाँ पर था, अब इनके थोड़े से प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस आएंगे, वो देखते हैं हम लोग, ठीक है। तो अभी की क्लास में यहीं तक ख़त्म करेंगे इस ऑनलाइन क्लास में, बाकी फिर नेक्स्ट कल करेंगे। Thank you so much.